Hey guys, welcome back to my YouTube channel, and in this video we gonna talk about the systematic desensitization. So if you don't know what is systematic desensitization, this video is for you. This is Caffeine Shot, let's get started. Guys, last video में हमने अगर आपको याद है बात करी थी behavioural therapy के ऊपर। मैंने बताया था कि behavioural therapy पूरा एक स्ट्रक्चरल वे है, कैसे हम किसी के एंजाइटी डिसऑर्डर को, फियर को या फिर फोबियाज को दूर करने के लिए हम आपकी behavioural therapy को यूज़ करते हैं। तो behavioural therapy पे मैंने आपको तीन डिफरेंट टेक्निक बताई थी, उसमें से सबसे पहली जो टेक्निक थी वो हमारी थी सिस्टमेटिक Desensitization. तो बात करते हैं सिस्टमेटिक Desensitization के बारे में। तो सिस्टमेटिक Desensitization गाइस मेनली किसके लिए अप्लाई करी जाती है? मेनली अप्लाई करी जाती है जब किसी को फियर, एंजाइटी डिसऑर्डर हो, डिसऑर्डर या फिर फोबियाज, राइट। फोबियाज डिफरेंट तरह के भी हो सकते हैं, claustrophobia, dendrophobia, right. I hope आपको इनके बारे में पता हो। तो जब भी हमें बात करेंगे फियर को ट्रीट करने के लिए, एंजाइटी डिसऑर्डर को ट्रीट करने के लिए या फिर फोबियाज को ट्रीट करने के लिए, जो हम टेक्निक को यूज़ करेंगे वो आपकी होगी सिस्टमेटिक Desensitization. सिस्टमेटिक Desensitization किसके अंदर? Behavioural therapy के अंदर, राइट। तो अगर हम बात करें सिस्टमेटिक Desensitization, तो ये सिस्टमेटिक Desensitization आपकी थ्री स्टेट में डिवाइडेड है। पहले वो देख लेते हैं, फिर उसके बाद मैं एग्जांपल दूंगा ताकि आपको और आसानी से समझ में आ जाए। तो सबसे पहले हमारी स्टेज वन होती है फोबिक फोबिक स्टिमुलस। सपोज करिए कि किसी को स्पाइडर से डर है, है ना, किसी को स्पाइडर से डर है, तो फोबिक स्टिमुली यहाँ पर होगी, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि उसे स्पाइडर से डर है। तो फोबिक स्टिमुली क्या होगी आपकी? स्पाइडर। जब भी वो स्पाइडर को देखता है क्या होता है, वो फियर अराइज करता है, राइट, उसे डर लगने लग जाता है। या फिर आप मेनली बात करोगे किसी को लिजर्ड से लगने लग जाता है, किसी को क्राउड से डर लगता है, राइट। तो फोबिक स्टिमुली किसी भी चीज़ की हो सकती है। हमने एक एग्जाम्पल लिया है स्पाइडर का कि जब भी कोई पर्सन स्पाइडर को देखता है तो उसे क्या अराइज होता है, फियर। कंडीशनल स्टिमुली क्या है कि जब भी वो स्पाइडर को देखेगा तभी क्या होगा, उसको डर लगेगा, राइट। सेकंड स्टेज में देखते हैं कि हम इसे कैसे दूर करने के लिए, हम behavioural therapy में तीन स्टेज में मैं बता रहा हूँ Desensitization में। नाउ दूसरी स्टेज में हमें क्या करना है कि जब वो स्पाइडर देख रहा है, स्पाइडर क्या है आपका फोबिक स्टिमुली, तो हम रिलैक्सेशन ट्रेनिंग देंगे, तब जाके रिलैक्सेशन ट्रेनिंग में उसको हम हैबिचुअल बनाएंगे किसका, रिलैक्सेशन का। अभी आपको थोड़ा ऑकवर्ड लग रहा होगा, जब मैं आपको एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगा तो आपको आसानी से और विद इन मिनट्स में समझ में आ जाएगा, राइट। तो हम फोबिक स्टिमुली के साथ हमने क्या करा, एक रिलैक्सेशन ट्रेनिंग जोड़ दी। जैसे हमने स्पाइडर है, सपोज करिए स्पाइडर के साथ हमने कोई भी आप कह सकते हैं रिलैक्सेशन ट्रेनिंग, आ, हम कह सकते हैं मेडिटेशन के समझ लीजिए, राइट। मैंने यहाँ पर मेडिटेशन एक एग्जांपल ले लिया है कि स्पाइडर को देखकर मैं उससे कह रहा हूँ कि उसके साथ साथ आप मेडिटेशन करिए, तो उसकी क्या हो रही है, रिलैक्स हो रही है। रिलैक्सेशन मतलब मसल्स रिलैक्स हो रहा है। मसल्स रिलैक्सेशन मतलब वो अपनी जो नर्व्स हैं उनको काम डाउन कर रहा है, अपने जो सेंसेस हैं उनको वो काम डाउन कर रहा है। थर्ड स्टेज क्या होती है कि जब हम इस रिलैक्सेशन ट्रेनिंग को हटा देंगे तो फोबिक स्टिमुली that is जो आपका स्पाइडर प्रेजेंट होने के बावजूद भी उस पर्सन को अब रिलैक्सेशन फील होगा। रिलैक्सेशन मतलब जो फियर वाली कंडीशन थी वो अब दूर हो गई है, राइट। नाउ अब एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज करिए कि आपके जो दोस्त है, राइट, यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, इस एग्जाम्पल से को ध्यान से सुनना गाइस, इससे आपको पूरा जो है स्टेज वन, स्टेज टू, स्टेज थ्री आसानी से समझ में आ जाएगा। सपोज करिए कि आपके जो दोस्त है उसको स्पाइडर से बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो सबसे पहले हमने क्या करा, सबसे पहले हमारी क्या थी स्टेज वन में हमने क्या करा था कि जो फोबिक स्टिमुली थी उससे उससे क्या लग रहा है, डर लग रहा है, यानी कि स्पाइडर को देखकर डर लग रहा है। तो सबसे पहले हमने क्या करा कि हमने एक हायरार्की बना ली, build a hierarchy, right. Hierarchy means हम सारे लिस्ट डाउन कर रहे हैं सारे उन फैक्टर्स को जिससे उसे डर लगता है। उसमें क्या क्या फैक्टर आ जाएंगे, जैसे आपका लुकिंग एट स्पाइडर, उसे स्पाइडर को देखते ही क्या लग रहा है, डर लगने लग रहा है, राइट। दूसरा क्या आ रहा है कि उसे उसे टच करने पर, राइट, टचिंग ए स्पाइडर, उसे क्या लग रहा है, डर लग रहा है। थर्ड में हमने लिख लिया क्या, थिंकिंग, सिर्फ थिंकिंग के थ्रू ही उसे क्या हो जाता है, फियर लगने लगता है, thinking about spider, right, and so on, right. तो हमने क्या बना ली, एक हायरार्की की लिस्ट बना ली है। हमने एक हायरार्की की लिस्ट बना ली है। मेन जो हमारा स्टिमुलस है वो क्या है, स्पाइडर, कि जो आपका पर्सन है, राइट, उसे क्या क्या स्पाइडर के बारे में डर क्या क्या है, किस किस चीज़ से उसे डर है। तो हमने एक हायरार्की बना ली, that is our stage first, जो हमने ऊपर बात करी है कि जो स्टिमुली है फोबिक स्टिमुली, उससे उसे डर लग रहा है। तो हमने क्या कर ली, एक हायरार्की बिल्ड कर ली। सेकेंड स्टेज पर हमने क्या करा, सेकेंड स्टेज हमारी क्या थी, स्टेज सेकेंड, राइट। हमने क्या कर लिया है, उसके साथ एक रिलैक्सेशन ट्रेनिंग जोड़ दिया है। नाउ रिलैक्सेशन ट्रेनिंग गाइस क्या होती है, रिलैक्सेशन ट्रेनिंग कुछ भी हो सकती है, जैसे मेडिटेशन, जैसे कि ब्रीथिंग एक्सरसाइज, जैसे कि मसल्स Desensitization, अब इस स्टेज पे हम उसे क्या कह रहे हैं, इस स्टेज पे हम उसे सिखा रहे हैं रिलैक्सेशन ट्रेनिंग, कि आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, अपनी बॉडी को पूरा रिलैक्स कर देना है किसी भी एक टेक्निक के थ्रू, राइट। जैसे आप मेडिटेशन करिए, तो मेडिटेशन जब आप करते हो तो आपकी जो बॉडी होती है वो बिल्कुल रिलैक्स हो जानी चाहिए। ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि कई बार अगर आप रिलैक्स नहीं होगे, आपके माइंड में बहुत सारे डिफरेंट थॉट्स चल रहे हैं, तो आप अपनी जो माइंड की जो एनर्जी है उसे आप एक जगह फोकस नहीं कर पाओगे। तो ये स्टेप क्यों जरूरी होता है? ताकि वो आपको रेसिप्रोकल इनहिबिशन से बचा सके। मैं यहाँ लिख देता हूँ रेसिप्रोकल इनहिबिशन, राइट। नाउ इसमें हमने क्या करा है कि हमने उसे रिलैक्सेशन ट्रेनिंग सिखाई है, रिलैक्सेशन ट्रेनिंग ताकि उसका फोकस बढ़ सके और जो रेसिप्रोकल इनहिबिशन प्रोसेस होता है वो प्रोसेस ना हो। अब ये रेसिप्रोकल इनहिबिशन, इनहिबिशन प्रोसेस क्या होता है कि लाइक सपोज करिए उसे डर है स्पाइडर से, राइट। जैसे ही वो स्पाइडर के बारे में थिंक कर रहा है, थिंकिंग, उसे फियर लग रहा है, राइट। तो सिर्फ सोचने से ही उसे फियर लग रहा है। तो अगर वो बंदा मेडिटेशन कर रहा है, मेडिटेशन कर रहा है, राइट, अचानक से वो स्पाइडर के बारे में सोच रहा है, तो क्या करेगा वो, उसके मेडिटेशन की जो फोकस ऑफ एनर्जी है वो डाइवर्ट हो जाएगी। That is कि जैसे कोई एक आपका फैक्टर है दूसरे फैक्टर को इनहिबिट कर रहा है कि ये काम इससे नहीं होना चाहिए। जैसे कि अगर मैं बात करूं इस एग्जाम्पल में, जैसे ही जो आपका स्पाइडर है, स्पाइडर क्या कर रहा है, उसको टेंशन दे रहा है, और टेंशन क्या है, रिलैक्सेशन से इनकम्पैटिबल है। जैसे ही वो स्पाइडर को देख रहा है, स्पाइडर को देखकर उसे एंजाइटी हो रही है, और एंजाइटी क्या है, एंजाइटी बिल्कुल क्या है, इनकम्पैटिबल है किससे, आपके रिलैक्सेशन से। This process is called reciprocal inhibition. जब एक फैक्टर दूसरे फैक्टर को इनहिबिट करता है अपने प्रोसेस के अकॉर्डिंग, राइट। इस प्रोसेस में हमने उसे क्या रिलैक्सेशन ट्रेनिंग दी, मेडिटेशन करना सिखाया, ब्रीथिंग एक्सरसाइज पे कंट्रोल करना सिखाया, मसल्स Desensitization करी, ताकि फर्दर अगर उसे कुछ रिक्वायरमेंट पड़े तो वो अपने जो साइकोलॉजिकल रेस्पॉन्स है उनको वो स्ट्रेसफुल सिचुएशन में भी कंट्रोल कर सके, राइट। नाउ नेक्स्ट स्टेज क्या होती है, स्टेज थ्री। स्टेज थ्री होती है हमारी Desensitization.
Now desensitization में अब हमने क्या करा कि सबसे पहले हमने उसको स्पाइडर से डरता तो हमने उसे एक स्पाइडर की पिक्चर दिखाई, राइट। स्पाइडर की पिक्चर दिखाई तो वो रिलैक्स रहा। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको हमने स्पाइडर का एक टॉय दिखाया, राइट। नाउ अभी भी वो क्या रहा, रिलैक्स रहा। उसके बाद हमने उसे दिखाया एक स्पाइडर जो कि क्या है, डेड स्पाइडर है, राइट। यहाँ जब वो सपोज करिए वो देखता है और अचानक से वो रिलैक्स नहीं रह पाता है, तो हम दोबारा क्या करेंगे, इस वाली स्टेज पर आ जाएंगे, स्पाइडर टॉय पर हम अटक गए, राइट। फिर दोबारा हम क्या करेंगे, थोड़े टाइम बाद उसे रिलैक्सेशन, फिर दोबारा जब हम यहाँ पर अटक गए हैं तो हम क्या करेंगे, दोबारा स्टेज टू पे चले जाएंगे और दोबारा उसे क्या सिखाएंगे, रिलैक्सेशन ट्रेनिंग, कि अभी आपको और रिलैक्सेशन ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है, राइट। फिर दोबारा हम सेम स्टेप करेंगे, स्पाइडर की पहले पिक दिखाएंगे, फिर स्पाइडर वाला टॉय दिखाएंगे, फिर एक डेड स्पाइडर दिखाएंगे। अब वो क्या है, अभी भी रिलैक्सेबल है, तब हम उसे एक रियल स्पाइडर दिखाएंगे, राइट। अब वो रियल स्पाइडर में भी क्या है, बिल्कुल स्टेबल है, रिलैक्स है। नाउ लास्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, होल्ड स्पाइडर, उसके हाथ पर एक स्पाइडर रख देंगे, राइट। जब हाथ पे स्पाइडर रख देंगे दैट मीन लाइव स्पाइडर, तो वो क्या करेगा, अपनी बॉडी को पूरा रिलैक्सेशन में ही है, अगर उसकी बॉडी है दैट मीन जो हमारी थेरेपी थी वो एक सक्सेसफुल हो चुकी है, राइट। तो इस तरह से क्या करना है आपको, जैसे कि अगर मैं एक और एग्जांपल लूँ, सपोज करिए किसी को डॉग से डर है, तो सबसे पहले हमने क्या करा, उसको डॉग दिखाए, राइट। डॉग्स को काफ़ी साथ उनके साथ उनको दिखाया कि हाँ भाई तुझे देख, थोड़ी टेन माइल्स की दूरी से डॉग्स दिखाए, है ना। फिर हमने क्या करा, नेक्स्ट स्टेप में हमने उसे डॉग तो दिखाए दिखाए, लेकिन अब हमने क्या कर दिया है, दूरी घटा दिया, फाइव माइल से उसे डॉग्स दिखाए। नेक्स्ट स्टेप पे हम क्या करें, हम उसके पास डॉग्स ले गए हैं, राइट। डॉग्स ले गए हैं, लेकिन डॉग क्या है, अभी भी दूर है, बिल्कुल ना मतलब ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, लेकिन उसे वो टच नहीं कर सकता है। नेक्स्ट टाइम हम क्या करेंगे, उसको डॉग से फिजिकली टच करवाएंगे, फिजिकली। लास्ट स्टेप क्या होगा, वो डॉग को क्या करेगा, टेम करेगा, राइट। लास्ट और स्टेप में अगर आप इससे भी और आगे जाना चाहते हो, डॉग को उसकी लैप में बिठा देंगे, तो उससे क्या होगा, जो उसका फियर है अबाउट डॉग्स वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल अब खत्म हो जाएगा, राइट। तो इस जो प्रोसेस चलता है, इसको पूरे प्रोसेस को क्या कहते हैं आप, Systematic desensitization. एक हमने सिस्टम के अकॉर्डिंग उसकी जो डिसेंसिटिविटी थी, मतलब कि जो मसल्स रिलैक्सेशन थी, एक सेंसेस को उसके को डिसेंसिटाइज कर दिया है, अब वो उस चीज़ से नहीं डरेगा। यही चीज़ मैंने आपको स्टेज वन स्टेज टू में दिखाई। स्पाइडर है, उसे क्या लग रहा है, डर लग रहा है। फिर हमने क्या करा, स्पाइडर के साथ ही उसको क्या हमने रिलैक्सेशन ट्रेनिंग दी है कि आप मेडिटेशन करिए, आप सिर्फ सोचिए, राइट। अभी क्या है उसके सामने कोई लाइव स्पाइडर नहीं है, सोचिए, खाली मेडिटेशन करते रहिए, अपनी बॉडी को रिलैक्स रखिए। मेडिटेशन करने के बाद हमने उससे कहा कि आप स्पाइडर के बारे में सोचिए, अगर वो रिलैक्स है that mean हम के हमारी क्या रिलैक्सेशन ट्रेनिंग सक्सेसफुल हो रही है। लेकिन सिर्फ सोचने से ही वो रिलैक्सेशन नहीं है, that mean अभी इस रिलैक्सेशन ट्रेनिंग को और आगे लेवल पर ले जाना है, राइट। तो इस हिसाब से हमें एक सिस्टमेटिक देखना चलना है कि कहाँ तक उसकी जो रिलैक्सेशन ट्रेनिंग है वो सक्सेसफुल होती जा रही है। स्टेप थ्री में आपको क्या करना है कि उसके सामने जो फोबिक स्टिमुली थी, रिलैक्सेशन ट्रेनिंग को हम हटा देंगे। पहले अब वो सिर्फ थिंकिंग कर रहा था, अब हम उसके सामने क्या ले गए हैं, हमने उसे सबसे पहले एक क्या दिखाया है, टॉय दिखाया है। टॉय के बाद हमने उसे पिक्चर दिखाई है, या पहले आप पिक्चर दिखा सकते हो, उसके बाद फिर हमने क्या दिखाया है, एक टॉय दिखाया है। टॉय के बाद हमने क्या करा है, उसके आगे एक डेड स्पाइडर रख दिया है। डेड स्पाइडर के बाद जब तक वो, अभी तक वो रिलैक्स है तो ठीक है, अगर वो रिलैक्स नहीं है तो दोबारा हम उससे जो अगली वाली पिछली वाली स्टेज थी उसमें चले जाएंगे। अगर वो रिलैक्स है तो हम आगे बढ़ेंगे, राइट। अगले स्टेप में हमने क्या करा है, उसके हाथ पर लाइव स्पाइडर रख दिया है, क्योंकि उसका डर धीरे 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 कम होता जा रहा है, जो उसकी सेंसेस हैं वो उसके अकॉर्डिंग अब एक्ट करने लग गए हैं। यानी कि स्टेप थ्री में हमने जो रिलैक्सेशन ट्रेनिंग थी वो यहाँ पर यूजफुल होते हुए नजर आ रही है, लेकिन हमने उसे अब हटा दिया, उसकी बॉडी अब उसको देखकर रिलैक्स ही रहती है, राइट। तो ये थी स्टेज थ्री। और ये पूरे की अगर हम बात करें तो ये था आपका सिस्टमेटिक Desensitization. आप हाइट का भी एक एग्जांपल ले सकते हैं, बहुत जल्दी मैं एग्जांपल दूंगा। सपोज करिए किसी को हाइट से डर लग रहा है तो आप पहले क्या करते हैं, फर्स्ट फ्लोर पे ले जाएंगे, राइट। फिर फर्स्ट फ्लोर पर जब तक वो ठीक रहता है तो ठीक है, नहीं तो फिर हम उसे वहीं पर ही रखते हैं। फिर दोबारा उसको हम सेकंड फ्लोर पे ले जाएंगे, फिर जब उसका सेकंड फ्लोर से डर हट जाएगा तो हम थर्ड फ्लोर पर, एंड सो ऑन, राइट। तो इस हिसाब से क्या है, उसका एक हाइट का डर है वो कम होता चले जाएगा कि हाँ मैं तो उसका अब हैबिचुअल हो चुका हूँ। That is systematic desensitization. I hope guys आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। We will see you in the next video. Till then take care, have a great day, thank you all of you.